नमस्ते, इस वीडियो में आप जानेंगे कि एएनएम और आशा अपनी एप्लीकेशन में गर्भवती महिला के प्रसव का परिणाम व गर्भपात की जानकारी को किस प्रकार अपडेट कर सकती हैं। तो एएनएम और आशा को अपनी अपनी एप्लीकेशन के होम पेज पर दिख रहे आरसीएच प्रोग्राम टैब पर क्लिक करना है। यहाँ आप गर्भावस्था के केसेस में पंजीकृत गर्भावस्था वाले टैब पर क्लिक करें। इस पेज पर आपको दी गई तीनों लिस्ट में से जिस भी गर्भवती महिला का प्रसव का परिणाम व गर्भपात की जानकारी को अपडेट करना है, उसके नाम पर आप क्लिक करें। इस प्रकार क्लिक करने पर आपके सामने यह विकल्प दिखाई देंगे। यहाँ से आप दिए गए सभी विकल्प से गर्भवती महिला की जानकारी को देख व अपडेट कर सकती हैं। इस वीडियो में हम प्रसव का परिणाम और गर्भपात की जानकारी को अपडेट करने के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आप प्रसव का परिणाम पर क्लिक करें। क्लिक करने पर आपके सामने इस तरह से यह पेज आएगा, जहाँ से आप डिलीवरी विवरण में प्रसव के परिणाम की जानकारी को भरेंगे। तो आप प्रसव की तिथि का चयन करें दिए गए कैलेंडर में से और चुने पर क्लिक करें। प्रसव का परिणाम पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अगर आप जीवित जन्म करते हैं तो आपको जीवित जन्म की जानकारी ही पूछी जाएगी। इसी तरह से अगर आप प्रसव का परिणाम मृत रहा है तो आप मृत जन्म पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको मृत जन्म बच्चे की जानकारी भरनी होगी। इसी तरह से आप दोबारा इस पर क्लिक करें। जीवित जन्म और मृत जन्म दोनों पर अगर आप चयन करते हैं इस तरह से, अगर दोनों का परिणाम रहा है इस तरह, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। तो अब आपको यहाँ पे जीवित और मृत बच्चे दोनों की जानकारी को पूछा जाएगा। तो अभी हम इसी के बारे में बताएंगे ताकि हम दोनों मृत और जीवित दोनों चीज़ें आपको बता पाएँ। तो जीवित जन्म संख्या पर क्लिक करें, संख्या का चयन करें, मृत जन्म बच्चे का चयन करें, प्रसव का प्रकार आपको यहाँ से चयन करना है इस तरह से जो भी रहा है। प्रसव की संस्था का प्रकार आप चयन करेंगे, प्रसव संस्था का नाम आपको भरना है, डिस्चार्ज की तिथि पर क्लिक करें और दिए गए कैलेंडर में से उसकी तिथि का चयन करें इस प्रकार और चुने पर क्लिक करें। अब आता है गर्भावस्था की अवधि चुनें। अगर आप प्री टर्म करते हैं तो आपसे यहाँ पे ये प्रश्न पूछा जाएगा, जिसका जवाब आपको हाँ और नहीं में भरना होगा। यदि फुल टर्म है तो आपसे इस तरह का कोई प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। अब आता है प्रसव के दौरान जटिलताएं यदि रही है महिला को तो आप हाँ पर क्लिक करेंगे और दी गई लिस्ट में से उसका चयन करेंगे इस प्रकार। आगे बढ़ेंगे, यहाँ आपको आगे बढ़े पर क्लिक करना होगा। अब आता है व्यक्तिगत विवरण में पहले जन्म मृत जन्मे बच्चे का विवरण, यानी कि जो मृत जन्म जन्मे बच्चा है उसका हमें यहाँ पे बताना है। तो बच्चे का लिंग हमें चयन करना होगा, बच्चे का जन्म का वजन आपको यहाँ पे भरना है इस तरह से ग्राम में। मृत जन्मे बच्चे का संभावित कारण क्या रहा है आप यहाँ से उसे चयन करेंगे इस तरह से।
और आगे बढ़े पर क्लिक करें। इसी तरह से अब पूछा है पहले जीवित जन्मे बच्चे का विवरण, तो आप यहाँ से चयन करें उसके लिंग का, बच्चे का वजन आपको यहाँ से चयन करना होगा इस तरह से। फिर आता है क्या बच्चा जन्म के समय रोया था, यदि हाँ तो आप हाँ पर क्लिक करें, यदि नहीं तो नहीं पर क्लिक करें। इसी तरह से सभी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, आपको यहाँ पे भरने हैं। यदि जन्मजात दोष रहा है तो आप हाँ पर क्लिक करें और इस तरह से जानकारी को भरें। यदि नहीं रहा है तो आप नहीं पर क्लिक करें और आगे बढ़ें। अब आपसे पूछा है जन्म के समय की जो खुराक है वो आपसे पूछी गई है, पहले जन्मे बच्चे के बारे में पूछा है ये। यदि दिया गया है टीका तो आप हाँ पर क्लिक करेंगे इस तरह से, यदि नहीं दिया गया है कोई तो आप नहीं पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। अब आपसे यहाँ पे पूछा है कि किसी भी पोस्टपार्टम गर्भ निरोधक विधि का इस्तेमाल किया है, यदि किया है तो आप हाँ पर क्लिक करें, यदि नहीं कर किया है महिला ने तो आप नहीं पर क्लिक करें। यदि आप हाँ करते हैं तो अब आपको किस प्रकार का साधन उपयोग करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको चयन करना होगा और उसका गर्भ निरोधक लेने की दिनांक का आपको चयन करना है। तो इस तरह से हम नहीं पर क्लिक कर रहे हैं अभी के लिए और आगे बढ़ रहे हैं। डाटा सेव करें। यहाँ पे आपको माँ की जटिलताएं बताई है, साथ ही फर्स्ट जो मृत जन्म का संभावित कारण रहा है बच्चे का उसका भी बताया, और जो जीवित बच्चा है उसकी भी अगर कोई जटिलताएं रही हैं तो वो आपको इस तरह से यहाँ पे बताई जाएगी। आप आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद में वो जो पवित्र पार्वती नाम का जो केस था महिला का वो यहाँ से हट चुका है। अब यह महिला आपको प्रसव पश्चात देखभाल के टैब में दिखाई देगी, जहाँ से आप उनकी पीएनसी कर पाएंगे। अब हम जानते हैं कि महिला की गर्भपात की जानकारी को किस प्रकार अपडेट किया जाता है। तो इसके लिए हम राधा के नाम पर क्लिक कर रहे हैं। अब यहाँ पे गर्भपात पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये पेज खुलेगा जहाँ पे हमें गर्भपात का विवरण का चयन करना है। तो गर्भपात की दिनांक चुनें, इस तरह से चयन करेंगे और चुने पर क्लिक करेंगे। गर्भपात का प्रकार आपको चयन करना है। गर्भपात का स्थान आप चयन करेंगे दी गई लिस्ट में से। गर्भपात के दौरान कोई जटिलताएं अगर रही है तो आप हाँ पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पे आपको पूछा गया है गर्भपात का विवरण, जिसमें कि किसी भी पोस्टपार्टम गर्भ निरोधक विधि का इस्तेमाल किया गया है तो आप हाँ पर क्लिक करेंगे और साधन का उपयोग का चयन करेंगे दी गई लिस्ट में से और यहाँ से दिनांक का चयन करेंगे। यदि नहीं तो आप नहीं पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। समय पर अपडेट करते रहें, आपको यहाँ आगे बढ़े पर क्लिक करना होगा। तो इस प्रकार से राधा नाम की महिला हट चुकी है यहाँ से। अब यह महिला आपको प्रसव पश्चात देखभाल के टैब में दिखाई देगी, जहाँ से आप उसकी पीएनसी कर पाएंगे। धन्यवाद।